हेलो दोस्तों कैसे आप लोग हम आपी राची एरपोर्ट पहुंच चुके हैं पर हमारा बेग वगएरा चेक हो रहा है कि बेग में कोई लेप्टोप या फिर बेटरी या फिर कोई पावर बेंक वगएरा है तो वो चेक करके निकाल दे रहा यहां पर और बगल में दिख रह बेग वगएरा या फिर जूता जो है बेल्ट है सारा चीज उतारना पड़ता है चेकिंग के लिए नहीं ले जा सकते हैं इसमें और यह एरपोर्ट का वेटिंग होल है यहां पर सभी लोग वेट करते हैं फ्लाइट के लिए चलिए हम भी कुई जिर बेटते हैं यहां पर आभी दर दोर देखते हैं क्या क्या दिखता है नजारे में चली खिटकी से बाहर देखते हैं किर्के बाहर क्या है में आठकी के बाहर ह्लेया यहां पर साथ हमारा प्लेबन आएगा यहीं फ confused हाँ हाँ यहीं पर ओबर भी दिख रहा है उस पर ही आएगा उसके बगल पर लगेगा वो यह फिल्ड काफी बड़ा है टेक अप करने के लिए और यह बगल में और एक प्लेन खड़ी है रेट कलर की कुछ एर इंडिया नाम का है और अभी हम जा रहे हैं प्लेन की तरफ हमार कि यह का टाइम हो गया है तो चलिए देखते हैं अंदर यह मरा फास्ट टाइम है तो एक्प्रियंस नहीं है उतना ठीक है यहाँ से बाहर देखते हैं यह रहा मारा प्लेन इंडिगो चलिए विंटर करतें यहां पर तो मोबाईल अलाव नहीं है तो अब इस वीडियू बन यह जैसे गूगल वाप में सेटलाइट ओन करके देखते हैं वह इसे ही दिख रहा है यह थोड़े हाइट पर जा रहा है तो धिरे धिरे धिर उपर जा रहा है थोड़े दिर बाद तो कुछ भी नहीं दिखेगा देखें एकदम बातल अब दिखने लगे और यह प्लेन का अं हम लोग यहां से शिर बादा ले दिख रहा है हलका सा नीचे का बोर्शन दिख रहा है वह बगल में वह प्लेन का डेना है ओके तो वीडियो का इंज्वाई कीजिए वीडियो झाल झाल अब हम हैदरावाद में लेंड करने वाले हैं, कुछी में हैदरबाद के ऐरपोर्ट पर लेंड कर जाएंगे, तो चनी देखते हैं। के साना जारा दिख रहा है हिदराबाद का तो काफी अच्छा लग रहा है घना जंगल टाइब का कुछ है घर तो उतना दिख नहीं रहा है क्योंकि एर्पोर्ट के बगल में है तो टेक अब के बाद साइद बस आगी हमें ले जाने के लिए तो चलिए देखते हैं और यह एकदम नीचे आ चुके हम लोग यह साइट से एकदम हरा भरा दिख रहा है यहां है रांची जैसा ही है हाँ एर्पोर्ट के बगल में तो उतना हरा भरा रहे गई वो सामने एक समुन् अब देखते हैं हमारा हेदराबाद कैसा है यहां तो फर्स टाइम आये हैं फ्लाइट भी फर्स टाइम है तो कुछ अलग मजाने वाला है देखते हैं क्या होता है कि वो सामने बहुत सारे मकान दिख रहे हैं बहुत सारे एकदम क्या ही बोले और हम एकदम नीचे आ चुके अब लगबग एक मिनट भी ने लेगेगा हम लोग बस लेंड कर जाएंगा है अब लोग उतरने वाले हैं यह सबी लोग बेट रहे हैं बस गेट के लिए अब निकलेंगे निकल नहीं वाले हैं वो गेट खुली रही है तो नीचे साथ हम लोग के लिए बस आएगी चलिए उतर रहे हैं अब दो देखते हैं हाँ नीचे हमारे लिए बस खड़ी है इंडिगो की तो हर फ्लाइट के लिए अपनी अपनी बस है यहां से एरपोट तक ले जाने के लिए जो कि अब इन तक छोड़ने के लिए इसलिए तो चलिए दिखते हैं वह इंडिगो की बस है और भी फ्लाइट है बगल में यह खड़ी हुए है यह हमारी फ्लाइट है जिससे हम आये थे इंडिगो 699 और पीछे में और भी सारे प्लेन है यह भी हम लोग बस पे जा रहे है यह पर्स टाइम बस भी है तो कुछ अलग फिलाने वाला है तो देखते हैं तो यह बस पे बेच चुके हैं बस में काफी मज़दार है एक दम नहीं है सबी लोग अपने अपने सीट पे बैठ रहे हैं तो और भी दो तिन बस है पीछे में जो लोग छूड़ जाएंगे और लोग के तो जरनी को एक इंजोई कीजिए हुआ हुआ है करेंगे उसके बाद वापस से उतर के अभी एरपोर्ट के अंदर जाएंगे वहां से अपने बेग कलेट करेंगे उसके बाद वापस से ओला या फिर बस से रूम में जाएंगे तो देखते हैं यहां हेदराबाद का एरपोर्ट कैसा है अंदर से यह बाहर करना जा रहा है जहां से हमारी बस थी जिससे हम लोग अभी वहां से फ्लाइट से सीधे यहां पर एरपोर्ट तक हैं तो चलिए करना जाएं सब्सक्राइब तो देखते हैं हम लोग रही पर चोंड़े पर आपने जाता है तो देखते हैं ओवेट करते हैं कुछ दिर यहां पर यह पहुंच चुके हैं चौक तक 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 तो यहां पहुत ज्यादा पानी आ रहा है तो लोगो को रुकना पड़ा है कुछ दिर के लिए हम तो अकेले हैं अपने वहां से तो आप लोग कमेंट में जरू बताएगा ये मेरा पहला ब्लोग वीडियो था और उतना एक्सपीडियेंस बनिया पार्स फ्लाइट भी था तो ठीक है आज के लिए इतना ही